हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है 69000 शिक्षक भर्ती को लेकर सरकार ने मुंह मोड़ा। 69000 शिक्षक भर्ती की नई मेरिट लिस्ट और कट ऑफ को लेकर बड़े झटके के बारे में। साथ ही अगर बात की जाए खुशखबरी के बारे में जो कि संबंधित है 80,000 नई भर्ती के विज्ञापन को लेकर, साथ ही साथ छः महीने में नियुक्ति पत्र के बारे में, नई प्राथमिक टीजीटी पीजीटी, इसके अलावा टेट बनाम सी टेट को लेकर डिटेल में हम बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। सीधे शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। अभी वर्तमान में अगर बात की जाए तो हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक बहुत सारे अलग-अलग मामले लगे हुए हैं और इन मामलों के अंदर बहुत सारी चीज़ें निकलकर सामने आ रही हैं। अगर बात की जाए ऐसे ही जुड़े एक मामले को लेकर टेट बनाम सी टेट के बारे में, मैंने आप सभी को वैसे तो देर रात को आकर के भी एक वीडियो के माध्यम से बता दिया था और इसको लेकर हाई कोर्ट के अलावा सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला जाने के बाद दो-दो घंटे सुनवाई चल रही है। अंदाज़ा लगा करके देखिए, जो हमारे देश की सबसे बड़ा न्यायालय है वहाँ पर टेट बनाम सी टेट को लेकर सुनवाई चल रही है और अभ्यर्थियों को लग रहा है कि मामला कुछ भी नहीं है। अंदाज़ा ये है कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ बड़ा उलटफेर हो सकता है। लेकिन सुनवाई में कल क्या हुआ वो मैंने आप सभी को आकर के बता दिया था कि जो टीईटी के कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता थे, यानी कि जो चाहते थे कि टीईटी को लागू किया जाए, उन्होंने कई ऐसे पॉइंट रखे जो निश्चित तौर पर सी टेट को वहाँ वैलिड करने के लिए कह सकते हैं कि खतरा साबित हो सकता है। लेकिन अभी उनके पॉइंट के बाद में एक बार फिर से रेस्पोंडेंट यानी कि जो सरकार है वो अपना पक्ष रखेगी और सरकार अपना पक्ष रखने के बाद ये फाइनल होगा कि टेट बनाम सी टेट को लेकर करना क्या है। उम्मीद ये है कि आज होने वाली सुनवाई में अगर सभी अपने पक्ष रख देते हैं तो ये ऑर्डर रिजर्व कर दिया जाएगा। अगर सभी का पक्ष नहीं रखा जाता है तो हो सकता है कि मामला एक आधे दिन के लिए और सुनवाई के लिए लगा दिया जाए, यानी कि कल तक भी सुनवाई हो सकती है। वैसे उम्मीद यही है कि आज हो जाएगा। अब टेट वर्सेस सी टेट में मामला सिंपल है कि जो सी टेट वाले अभ्यर्थी हैं या सी टेट पास अभ्यर्थी हैं उनको किसी राज्य शिक्षक भर्ती के अंदर बैठने का मौका न दिया जाए, क्योंकि वो वहाँ के कल्चर को, वो वहाँ के अगर बात की जाए जो भी वहाँ की स्थानीय भाषा है उससे या उससे जुड़े लोगों तक कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। ऐसा मैंने नहीं कहा, ऐसा कहा था कल जो चाहते हैं कि टीईटी लागू होना चाहिए, सीटीईटी नहीं। अब ऐसे बहुत सारे पॉइंट हैं, कई राज्यों में ऐसा देखा गया है कि वहाँ की लैंग्वेज से अगर आप कनेक्ट नहीं कर पाए हैं तो आप बच्चों को शिक्षा देने में निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि शुरुआती चरण में आप जानते हैं कि जो आपकी मातृभाषा होती है वही एक अच्छा मीडियम होती है आपको शिक्षा प्रदान करने के लिए। अब यही तो मेन चीज़ है कि अब यहाँ होगा क्या। फिलहाल जो भी अपडेट होगी मैं आप सभी को देर शाम तक जानकारी दे दूंगा। तब तक हम बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है 69000 शिक्षक भर्ती को लेकर। 69000 शिक्षक भर्ती को लेकर ही मामला हाई कोर्ट के रास्ते सुप्रीम कोर्ट जा चुका है।
और अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर हाल ही में हुई सुनवाई के बाद से चीज़ें बदल गई हैं। क्यों बदल गई हैं? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जो आपको आदेश देखने के लिए मिलेगा, जिसके मिला था, जिसके अंदर ये कहा गया था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर जो नई चयन सूची जारी करनी उस पर रोक लगा दी जाए और नई चयन सूची तब तक जारी न की जाए जब तक अगली सुनवाई नहीं हो जाती। अब अगली सुनवाई तेईस तारीख को होने जा रही है, लेकिन उससे पहले जो अभ्यर्थी लगातार धरना प्रदर्शन के माध्यम से सरकार को अपनी ओर आकर्षित कर रहे थे, विपक्षी पार्टियों के माध्यम से भी उनका मुद्दा कहीं ना कहीं उठाया जा रहा था, अब ऐसे में उनको एक बड़ा झटका लगा है। ये बड़ा झटका क्यों लगा है? क्योंकि इन अभ्यर्थियों को उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर सीधे तौर पे उम्मीद थी कि जल्द से जल्द यहाँ पे उनकी चयन सूची जारी हो जाएगी और उनका जो सिलेक्शन का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अब ऐसा नहीं है, क्योंकि जिन अभ्यर्थियों के माध्यम से अपने मुद्दे को ये छात्र उठवाते थे या अपनी कहीं ना कहीं बातों को उठाने का प्रयास करते थे, इस समय उनके माध्यम से ही अभ्यर्थियों के कह सकते हैं कि मुंह मोड़ लिया है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर अभ्यर्थियों ने फिर से घेरा केशव प्रसाद मौर्य का आवास, लेकिन नहीं हो सकी मुलाकात। लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट में हाईकोर्ट के फैसले के अंतरिम रोक लगाने के बाद एक बार फिर से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों ने मंगलवार को प्रदर्शन शुरू कर दिया। अभ्यर्थियों ने उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के आवास का घेराव किया। हालांकि उनके आवास में न होने के कारण उनकी मुलाकात नहीं हो पाई। पुलिस अभ्यर्थियों ने बस में भरकर कहने की इको गार्डन ले गई। अब सवाल ये है कि यहाँ पे वो है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया था कि वो मिलना नहीं चाहते हैं, क्योंकि उनकी अगर मिलने की कह सकते हैं कि मंशा होती तो मुलाकात करने वो आ सकते थे। लिखा हुआ है कि धरने पर बैठे अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट की डबल बेंच के फैसले का पालन करने पर नाराजगी जताई है। अभ्यर्थियों ने कहा कि हाईकोर्ट के निर्णय को सरकार जानबूझकर लटका दिया है, इससे ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया है। अभ्यर्थियों का कहना यह है कि अगर बात की जाए केशव प्रसाद मौर्य के माध्यम से जो उनका आवास का घेराव किया गया था, तब उन्होंने कहा था कि जल्द से जल्द न्याय दिया जाएगा, किंतु उनकी बात अभी तक अधिकारियों ने नहीं मानी है। अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया है और त्वरित न्याय की कोई सीमा होती है या नहीं होती है, इसको लेकर ये महीनों लटकाए जाना चाहते हैं। इसी वजह से उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में ऐसा पक्ष रखें ताकि सभी हित का हित होना चाहिए, आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को न्याय मिल सके। यहाँ पे प्रियंका गांधी के माध्यम से भी इस मामले को उठाया गया, लेकिन मुद्दे की बात यह है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर अब सरकार का स्टैंड क्या है ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि सरकार किसके पक्ष में है और सरकार क्या चाहती है वही डिसाइड करेगा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में फाइनल जो आपका होने जा रहा है। अब एक चीज़ तो यहाँ पे कॉमन हो चुकी है उनहत्तर हज़ार के अंदर कि यहाँ पे ये मामला इतनी जल्दी ख़त्म होता दिख नहीं रहा, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने जा रही है उसमें बहुत सारे वकील किए गए है ना। अब उसके अंदर सभी अपने सात सात पेज का कम से कम सबमिशन फाइल करेंगे, फिर ओपन कोर्ट के अंदर बहस करेंगे, ओपन कोर्ट के अंदर बहस करने के बाद ऑर्डर रिजर्व होगा, रिजर्व होने के बाद कब तक जारी होगा, फिर जाकर के कहीं 69000 को लेकर जो चयन सूची वो जारी की जाएगी। यानी कि अगर ये कहा जाए कि शायद इस साल के लिए आपको इंतज़ार और करना पड़ सकता है तो गलत नहीं होगा, और फिर सुप्रीम कोर्ट क्या आदेश देगी वो चीज़ अलग है। तो फिलहाल के लिए मामला फंस गया है, देखना दिलचस्प होगा आगे होता है क्या। बात कर लेते हैं सीएम YOGI के बारे में। सीएम YOGI के माध्यम से कहा गया है कि दो साल पहले संभव नहीं थी पारदर्शी ढंग से भर्तियां। लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री YOGI आदित्यनाथ ने कहा कि 2017 के पहले की शुचितापूर्ण भर्ती संभव नहीं थी। उस समय सभी आयोग और बोर्ड प्रश्न पर खड़े हो रहे थे। अ, कह सकते हैं कि वो दो साल पहले जो चीज़ें आप सभी के सामने 2017 से पहले जो चीज़ें चल रही थी, सर, सरकार का कहना है कि उस समय निष्पक्ष और पारदर्शी भर्तियां नहीं होती थी, है ना। जैसे कि 69000 हो गई एक आपकी, एक लेखपाल की हो गई, एक एडेड जूनियर की हो गई, है ना, बीडीओ की भर्ती हो गई, है ना। इसके अलावा और भी कई यूपीटीईटी हुआ, लेकिन ये तो 2017 के बाद की हैं। चलो छोड़ो, 2017 से पहले, सो 2017 के बाद ऐसा कुछ नहीं हुआ। आगे लिखा हुआ मुख्यमंत्री YOGI आदित्यनाथ ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से चयनित छः सौ सैंतालीस वन रक्षक और वन्य जीव रक्षकों के 41 उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्डों के यहाँ पे अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया है। बात यह है खुशखबरी के बारे में, मुख्यमंत्री बोले नई भर्तियां होंगी जल्द। सीएम YOGI ने कहा कि अगले छः महीने के अंदर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा चालीस हजार भर्तियों के नियुक्ति पत्र के माध्यम से जोड़ने जा रहे हैं और इसके बाद में पुलिस विभाग के अंदर चालीस हजार नई भर्तियां भी करेंगे। अब बात नई प्राथमिक और टीजीटी पीजीटी और इसके अलावा और भी शिक्षक भर्तियों के बारे में, तो लिखा हुआ है कि बेसिक से माध्यमिक, उच्च और व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा में हजारों पदों पर नियुक्ति प्रारंभ होने जा रही हैं। और ये कहाँ से होंगी? ये होंगी आपके नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से। फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि जिस तरीके से सीएम YOGI अनाउंसमेंट कर रहे हैं उस तरीके से कब तक भर्तियों को लेकर विज्ञापन जारी होंगे। जो भी अपडेट होगी वो आप सभी को दे दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for watching this video.